तो हेलो एवरीवन, आपका एक नए वीडियो में स्वागत करता हूं। तो दोस्तों salaar से एक बहुत ही बड़ी अपडेट निकल के आई है। इस टाइम की सबसे बड़ी अपडेट है जो दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं, और ये अभी तक सिर्फ और सिर्फ मैं ही बता रहा हूं आपको, अभी तक और किसी ने भी नहीं बताई होगी। दोस्तों ये बताने से पहले पहले मैं आपसे एक बात बोलना चाहता हूं कि कितने दुख की बात है, कितने शर्म की बात है, कितनी शर्मनाक बात है कि जो मूवी 28 सितंबर को रिलीज होने वाली थी, आज अगर वो मूवी 22 दिसंबर को आती है तो उस मूवी को दोस्तों इतना बदनाम किया जा रहा है, इतना जो है ट्रोल किया जा रहा है, इतना उसको दोस्तों नीचा दिखाया जा रहा है, सिर्फ इसलिए कि वो 22 दिसंबर को आ रही है। लेकिन जो उनके फैंस हैं भाई, उनके फैंस दोस्तों इतने मजबूत हैं, इतने दोस्तों इतने लॉयल हैं कि भाई शाहरुख खान के बारे में क्या, शाहरुख खान के साथ में भी अगर कोई खड़ा होने को आता है तो वो भाई साहब उनको कच्चा चबा जाते हैं। अब देखो ये बात कितनी सच है कितनी झूठ है, ये बात मैं अभी आपको बताता हूं। लेकिन अभी तक जो न्यूज आ रही थी salaar के रीमेक के बारे में कि भाई ये मूवी एक रीमेक है, तो दोस्तों Prashant Neel ने खुद एक मीडिया न्यूज पे आके ये बात बोली है, और उस मीडिया न्यूज का दोस्तों कहीं ना कहीं एक आर्टिकल हल्का सा निकला है जो कि एक ट्विटर पे आया है, ट्विटर पे उसने ट्वीट करा है, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि तीन दिन पहले एक न्यूज वायरल हुई है कि salaar के सेट से पृथ्वीराज सुकुमारन का एक पिक्चर लीक हुआ है। अब आप ये खुद सोचो भाई, वो पिक्चर लीक हुआ है या उस पिक्चर को जानबूझ के लीक किया गया है। अब ये बात सोचने वाली है कि Prashant Neel एक ऐसे डायरेक्टर है, और ये ही नहीं कि भाई salaar उनकी पहली मूवी हो, भाई इससे पहले के जी एफ वन, के जी एफ टू आ चुकी है। उस जब वो मूवी दोस्तों बन रही थी या रिलीज होने वाली थी, भाई मैंने कभी नहीं सुना, मैंने कभी नहीं सुना कि उनके सेट से कोई पिक्चर लीक हुई हो। salaar की मट्टी खराब इस वजह से हो रही है दोस्तों कि उसको दोस्तों जो इन्होंने डंकी के साथ क्लैश करा है, भाई salaar के पीछे पड़ गए हैं शाहरुख खान के फैंस। अब या तो वो इसको बिल्कुल ही नीचा गिरा के मानेंगे या फिर भाई इसको जो है हटाओ यहां से, आगे ले जाओ या पीछे ले जाओ। शाहरुख खान के फैंस दोस्तों इस टाइम पे salaar के, यानी कि पूरी मतलब salaar की जितनी भी स्टार कास्ट है सबके पीछे पड़ चुके हैं। अब दोस्तों इसी के बीचों बीच में एक न्यूज निकल के आती है Prashant Neel की। भाई Prashant Neel बिल्कुल सेम टू सेम आके मीडिया पे तो नहीं बोले, एक वीडियो में ऐसा नहीं बोला, लेकिन दोस्तों न्यूज निकल के ये आ रही है और ये बात जहां से आई है वो मैं आपको बताता हूं। बिल्कुल एक वीडियो किसी के सामने या किसी से भी बन के नहीं आई है, ये बात उन्होंने वीडियो पे बोली ही नहीं है। ये बात बोली है जैसे कि आप मेरे पास आए, मैंने आपको अपने घर में बुलाया, चाय पानी पिलाया, वहां पे बात हुई किसी मीडिया रिपोर्ट के। अब उस मीडिया रिपोर्ट से बात करी Prashant Neel ने कि भाई ये जो हमारी मूवी है ये रीमेक नहीं है। क्लियर सौ शब्दों की एक बात मैंने बोल दी। Prashant Neel ने बोला कि ये हमारी मूवी रीमेक नहीं है, ये एक ओरिजिनल कंटेंट है।
अब दोस्तों बात निकल के आती है भाई, एक ट्वीट आया है, ट्वीट पे मैं उस न्यूज का नाम नहीं बताऊंगा दोस्तों, मैं सिर्फ आपको ये ट्वीट दिखा देता हूं। इस ट्वीट पे दोस्तों इतना हल्ला मचा हुआ है, यहाँ पे जिस मीडिया न्यूज से उन्होंने बात करी होगी उस मीडिया न्यूज वाले ने या वो जिस बड़ी जो है न्यूज चैनल से जुड़ा हुआ है उसने दोस्तों ट्वीट करा Salaar is a original movie. अब दोस्तों यहां से बात निकल के आती है, यहां से अब मजा बनता है कि salaar एक ओरिजिनल अगर कंटेंट है तो इन लोगों ने जो उग्रम जो मूवी यूट्यूब पे थी या कहीं पर भी थी वो इन्होंने वहां से हाइड क्यों की। अब इस बात का जवाब दोस्तों Prashant Neel क्या किसी के पास नहीं है। मेरे ख्याल से आपके या मेरे पास भी इस बात का जवाब नहीं होगा कि वो यूट्यूब से क्यों गायब हुई और रवि बसरूर ने ये क्यों कहा कि उग्रम का रीमेक है salaar. अब कौन झूठ बोल रहा है, कौन दोस्तों कौन गुमराह कर रहा है, इस बात का दोस्तों पता लगाना जो है थोड़ा सा मुश्किल है। लेकिन भाई जब मेन बंदे ने बोल दिया है और उधर रवि बसरूर आके अगर मेडी, मीडिया में बोलते हैं कि ये जो उग्रम है, उग्रम का रीमेक salaar है, अब यहाँ पे बात दोस्तों गुमराह कर देती है, पब्लिक का दिमाग घुमा देती है। इस बात से साफ बात, साफ बात एक निकलती है कि सौ बात की एक बात अगर मैं बोलूं कि मूवी भाई जब तक कोई देखेगा नहीं, मिलाएगा नहीं, जब तक यकीन होगा नहीं, तो इस बात से तो ये निकलता है जो कि एक खुलासा होता है। लेकिन इन सब के बीच में एक आदमी फंस चुका है, वो है Prabhas. अब आप खुद देखो इस टाइम पे Prabhas एकदम खामोश है भाई, कहीं पर भी नहीं दिख रहे हैं, वो कहीं पर भी नहीं है। मुझे तो लग रहा है कि वो घर में बैठ गए हैं आराम से, कहीं पर भी नहीं है, किसी से कहीं कोई बात नहीं, किसी से आना जाना नहीं, वरना तो आए दिन स्टार्स आते हैं जाते हैं, कहीं ना कहीं किसी मीडिया वाले की नजर पड़ी जाती है, लेकिन वो भी हमें नहीं देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे दोस्तों Prabhas की मुश्किलें दोस्तों बढ़ती हुई दिख रही है, क्योंकि उनकी लास्ट भाई जो मूवीज आई हैं वो फ्लॉप रही हैं, अच्छी नहीं चली, पब्लिक को पसंद नहीं आई, तो सारी उम्मीदें salaar से थी। अब वो यही सोच रहे होंगे कि यार ये क्या मेरे मत्थे पड़ गया है, क्या हो चुका है। तो बस दोस्तों मैं यही आपसे कहना चाहता हूं कि भाई देखो, मेन बंदे ने बोल दिया है नहीं है, अब ये बात जो आई है निकल के, अब कौन सच्चा है कौन झूठा है ये तो भाई मूवी देखने के बाद ही पता लगेगा। फिलहाल देखते हैं कि आगे क्या अपडेट्स आती है। मैं तो यही कहना चाहता हूं कि भाई जितने भी लीकेज वाले ये फोटोज वगैरह हैं, इस बात को आगे ना फैलाओ और अपने मोबाइल से अगर आ चुका तो या तो अपने मोबाइल में रखो या फिर उसको आगे शेयर मत करो, क्योंकि ऐसे जो है मार्केटिंग खराब होती है। सामने वाला अपने सिर्फ एक नाम करने के लिए हमारा नाम हो जाएगा, यार हमने वहां शेयर कर दिया, ये शेयर कर दिया, लोग कहेंगे यार उसने शेयर करा, तो ऐसे इससे कुछ फायदा होने वाला है नहीं, सिर्फ और सिर्फ सामने वाले का नुकसान है यार। तीन सौ साढ़े तीन सौ करोड़ में अगर उसने मूवी बनाई है तो आप खुद सोचो कि वो जो फोटो होगा एक जो भी वहां से लीक हुआ है वो कितने लाख का होगा। तो स-, हर चीज का दोस्तों दो पहलू होते हैं। फिलहाल आप अपनी राय नीचे मुझे कमेंट में जरूर बताना। तो दोस्तों आप क्या कहना चाहते हो, आपकी क्या राय है मुझे नीचे कमेंट में जरूर बताओ। तो मिलता हूं आपसे अगली किसी वीडियो में। Thanks for watching.